So hey hello guys, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar और दोस्तों आज बात करेंगे ESS job के एक और नए टॉपिक की। जैसा कि लास्ट वीडियो के अंदर हम कंटिन्यूसली ESS jobs पर बात कर रहे हैं। ESS job में हमने ESS jobs क्या होती हैं ये समझ लिया, पैरामीटराइज ESS jobs कैसे बनती हैं ये भी समझ लिया। आज बात करेंगे दोस्तों हम ESS job की जो जो Job sets बनते हैं वो किस तरीके से बनते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं और जो जितने भी टाइप्स के होते हैं उनका क्या-क्या मीनिंग होता है, कौन-कौन से मैंडेटरी सिस्टम पैरामीटर्स हमें डिफाइन करने होते हैं, सारी चीज़ों की बात इसी वीडियो में करने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलते हैं सीधे fusion की लॉगिन स्क्रीन पर। देखिए दोस्तों, ये Manoj Kumar नाम के एक यूज़र से मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। सिंपली होम पर चलते हैं, होम पे चल के अपनी इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पर एक एरो की बटन होता है, इस एरो की के ऊपर क्लिक करते हैं तो सीधे सेटअप एंड मेंटेनेंस का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद हम सीधे सीधे लैंड कर जाएंगे अपने कहाँ पर, FSCM वाली विंडो पर। अब फाइनेंस यहाँ पर ऑलरेडी सेलेक्टेड है, चलते हैं सीधे यहाँ राइट हैंड साइड में एक नोटपैड बना हुआ है, इस पर क्लिक करते हैं, सर्च का ऑप्शन आता है, इसको सेलेक्ट करते हैं और सर्च के ऑप्शन के बाद सिंपली यहाँ पर क्लिक करते हैं मैनेज इंटरप्राइज शेड्यूल जॉब्स। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि जहाँ पर मेरी ESS job बनती है उसके लिए मुझे यही ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ता है और based on different different applications and options ये हमें दिखा, ये सेलेक्ट करना है। HCM के लिए आपको ये सेलेक्ट करना है और फाइनेंस, जैसा कि मैं आपको बाहर भी बोल रहा था कि हमने फाइनेंस सेलेक्ट किया हुआ है, उसके लिए आपको बीच वाला सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप सीधे सीधे ESS job वाली विंडो पर लैंड कर जाओ। ये देखिए दोस्तों, तीन ऑप्शंस हैं, तीनों के ऑप्शन हम तीन ऑप्शंस हैं, तीन ऑप्शंस की बात हम पहले भी कर चुके हैं। बट ESS job कैसे बनती है, तो मैनेज जॉब डेफिनेशंस के अंदर प्लस पे क्लिक करने के बाद बनती है। लिस्ट ऑफ वैल्यू सोर्सेज में क्या होता है भाई, यहाँ पर ESS jobs में लगने वाले पैरामीटर्स को प्लस पे क्लिक करके हम क्रिएट करते हैं। आज बात करेंगे मैनेज Job sets की। अब किस तरीके से मेरी एक से ज़्यादा जो ESS job बन जाती है उनको अगर किसी पर्टिकुलर सीक्वेंस में, पर्टिकुलर किसी स्टेटस में हमें रन करना है कि पहली वाली रिपोर्ट अगर सक्सेस हो जाए तो ही दूसरी रन हो, दूसरी वाली सक्सेस हो जाए तो तीसरी रन हो, या फर्स्ट वाली वार्निंग में जाए तो ये वाली रिपोर्ट सबमिट हो, फर्स्ट वाली रिपोर्ट सक्सेस में जाए तो ये वाली रिपोर्ट सबमिट हो। इस तरीके के सिनेरियोज जब होते हैं तो दोस्तों उसके लिए हम अपनी कई सारे ESS jobs को मिलाकर बना देते हैं अपना एक जॉब सेट। यहाँ पर जॉब सेट बोल रहे हैं दोस्तों, लेकिन अगर मैं R twelve E B S की बात करूँ तो वहाँ पर इसको बोलते थे हम क्या, रिक्वेस्ट सेट। तो सिंपली नया क्रिएट करेंगे। नया क्रिएट करने के लिए प्लस पे क्लिक कर लेते हैं। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपने जॉब सेट का क्या नाम रखने वाले हैं वो हम दे देते हैं। लेट से थोड़ा ध्यान देना है, नेम के अंदर स्पेस नहीं रखना है, एक ही तरीके का नाम रखते हैं तो इजी टर्म में रखते हैं। लेट से मैं लिख लेता हूँ सप्लायर डिटेल, मैंने इसको नाम दे लिया है और इजी करने के लिए इसको ESS job set भी लिख लेते हैं, ESS job set. इस नाम को कॉपी कर लेते हैं क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी और कॉपी करके रख लेते हैं कहीं पर अपने पास। अब ये नाम मैंने दे लिया। डिस्प्ले नेम भी आपको जो देना है दोस्तों आप दे सकते हो, सेम चाहे सेम दे सकते हो, आपको कुछ चेंज करना है आप चेंज कर सकते हो। लेट से हम चेंज कर लेते हैं, हमने कुछ इस तरीके का नाम दे लिया। डिस्क्रिप्शन में भी आपको कुछ ना कुछ देना चाहिए जिससे कि आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाओ कि यहाँ पर एक्चुअली हो क्या रहा है। ये तीन चीज, दो चीज़ें देखिए एक्चुअली मैंडेटरी फील्ड्स का ही हमें ध्यान देना है, दो ही चीज़ें मैंडेटरी थी, हमने दो दे दिए, साथ में डिस्क्रिप्शन भी दे दिया है। पैकेज मैंडेटरी नहीं है, आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं कि जॉब सेट स्टेप्स, सीरियल और पैरेलल। देखिए नाम से आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि सीरियल का मतलब है कि एक रन हो उसके बाद दूसरा रन हो, जैसा कि यहाँ पर आपको दिख भी रहा है कि एक सर्कल से दूसरे सर्कल में एरो जा रहा है। और पैरेलल की बात करें तो दोस्तों पैरेलल में मेरा होता है कि एक साथ मेरी दो जॉब्स पैरेलली रन होती है। तो पैरेलल की बात करेंगे अगले वीडियो में। आज के वीडियो में देखेंगे किस तरीके से Serial Job Set बनता है। तो Serial Job Set बनाने के लिए जो प्री रिक्विजिट है वो है कि कम से कम एटलीस्ट दो प्रोग्राम्स मेरे पास होने चाहिए, दो ESS jobs मेरे पास होनी चाहिए, तो वो मेरे पास रेडी हैं। मैंने दो अपने नॉर्मल बी आई रिपोर्ट्स को आपको समझाने के लिए as a E S S job उनको रजिस्टर्ड कर लिया है। प्रीवियस वीडियो में आपने देखा होगा जहां पर मैंने आपको ESS job register करना सिखाया था, तो उन्हीं तो उन्हीं को यूज करके हम बनाएंगे अपना जॉब सेट। तो प्लस पे क्लिक करते हैं और प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जॉब आईडी, जॉब आईडी का मतलब है कि पहले प्रोग्राम को आप कोई भी नाम दे सकते हैं, प्रोग्राम भले ही वो अल्फा न्यूमेरिक हो, न्यूमेरिक हो, जो भी आपको नाम देना है आप दे सकते हैं। लेट से मैं दे देता हूँ स्टेप वन, उसको नाम दे दिया। जॉब कौन सी वाली रन होनी है वो हम यहाँ पे सेलेक्ट करके दिखा देंगे।
जॉब का नाम मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आप उस नाम से यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। लेट्स से मैंने एक दे दिया, ये सप्लायर की इंफॉर्मेशन का एक ESS job बनाया हुआ है, वो मैंने यहाँ दिया। सिंपली इस एरो पे क्लिक किया, सर्च करके ये मुझे नीचे ले आएगा। ये देखिए, ये लिया, ओके कर दिया। और ये सारी इंफॉर्मेशन कहाँ से उठा रहा है दोस्तों? ये सारी इंफॉर्मेशन उठा रहा है आपकी ESS job से। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो मैं दूसरी विंडो पे आपको ESS jobs ये दिखा भी देता हूँ कि किस तरीके से ये उठा के लेके आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये ESS job हमने बनाई थी उसी नाम से, जो नाम हमने दिया उसी नाम से सर्च भी कर लेते हैं। ये देखिए, यही जॉब थी, इसको हम एडिट मोड में ओपन कर लेते हैं सो दैट हम देख पाएँ। ये देखिए, ये मेरी एक ESS job थी जो मैंने आपको रजिस्टर्ड करके दिखाई थी। यहाँ पर एप्लीकेशन नेम भी आ रहा है, यहाँ पर इसकी रिपोर्ट आईडी भी आ रही है, आउटपुट भी आ रहा है, नाम भी आ रहा है, शॉर्ट नेम भी आ रहा है और डिस्प्ले नेम भी आ रहा है। तो यही चीज़ें देखिए मेरी यहाँ पर सेलेक्ट होके आ गई। नीचे एक और ऑप्शन होता है कि इफेक्टिव एप्लीकेशन के नीचे कि इंसर्ट इनटू मेन डायग्राम और add to list of of available steps. तो दोनों के अंदर थोड़ा सा अंतर भी समझ लेते हैं। हालांकि हम प्रोसीड करेंगे इंसर्ट इनटू मेन डायग्राम, क्यों? जैसे ही इसको सेलेक्ट करते हैं, ये देखिए दोस्तों, ये एक डायग्राम बैकएंड में आपको बना देता है। डायग्राम से थोड़ा इजी अंडरस्टैंडेबल हो जाती हैं चीज़ें कि ये मेरा कोई स्टेप वन का प्रोग्राम है, भाई सक्सेस होगा तो ये आगे बढ़ेगा, नीचे की तरफ जाएगा, एरर हो जाएगा तो स्टॉप हो जाएगा, वार्निंग में जाएगा तो भी स्टॉप हो जाएगा। थोड़ा इजीली अंडरस्टैंडेबल होता है। और अगर दूसरे ऑप्शन पे जाते हैं, देखिए दूसरा ऑप्शन क्या है, दूसरा ऑप्शन है लिस्ट वाला। तो लिस्ट वाले में आपको यहाँ पर केवल बाहर दिखाई देगा स्टेप वन और सारे के सारे ऑप्शंस आपको यहाँ दिख जाएंगे, जैसे यहाँ अंदर दिख रहे हैं। आपको जैसे भी चूज करना है आप कर सकते हो। तो अभी देखिए अंतर भी समझ में आएगा। ये ले लिया मैंने, एक बार सेलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ कि इससे क्या दिखता है बाहर। इसको लेने से देखिए बाहर डायग्राम आपका गायब हो जाएगा और केवल स्टेप वन दिखाई देगा आपको। स्टेप वन के अंदर क्या है वो चीज़ें नहीं दिखेंगी, वो दिखेंगे आपको फर्दर एडिट पे क्लिक करने के बाद। तो इजीली अंडरस्टैंडेबल हो, इसलिए हम उसको एज ए डायग्राम ही अपने यहाँ पर रखते हैं। दूसरा वाला, दूसरा वाला ESS job भी हम यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं। क्यों? हम बात कर रहे हैं सीरियल की, एक के बाद दूसरा वाला मेरा जॉब सेट यहाँ पर चले तो प्लस करते हैं, दूसरे जॉब को कुछ नाम देते हैं, स्टेप टू दे देते हैं, लेट से कि स्टेप टू पे चले कौन सी वाली जॉब चले। तो जॉब का नाम मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, मैंने पहले भी किया हुआ है, ये मैंने नाम ये दिया, सर्च करते हैं, सर्च करने से देखिए नीचे मेरा वो ESS job आ जाएगा। सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद इसको भी हम मेन डायग्राम के प्रोसेस से लेके जाएंगे। तो मेन डायग्राम में देखिए क्लियरली समझ में आ रहा है भाई, अगर मेरा फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाला प्रोग्राम सक्सेस होता है तो एरो की से वो नीचे आ जाएगा दूसरे प्रोसेस में, दूसरा वाला सक्सेस होता है तो ये लास्ट में एंड हो जाएगा। ये तो बीच में वार्निंग होता है या, या एरर आउट होता है किसी भी रीजन से आपका प्रोसेस या आपकी रिपोर्ट, तो सिंपली नेक्स्ट वाला प्रोसेस कॉल नहीं होगा। नेक्स्ट वाला प्रोसेस केवल और केवल तब कॉल होगा जब ये सक्सेस होगा। देखिए सक्सेस से ही आपका एरो नीचे आ रहा है, ठीक है। यहां तक आपने दो प्रोसेस, आपके कितने भी प्रोसेस हो आप मल्टीपल प्रोसेसेस यहाँ डाल सकते हैं। कौन सा वाला प्रोसेस कब फायर होना आप इजीली बता सकते हैं। देखिए आप यहाँ गौर करेंगे तो क्लियरली अगर आप चाहते हैं कि मेरा सक्सेस पे ये फायर ना हो, जब फर्स्ट वाली रिपोर्ट मेरी वार्निंग में जाए या मेरी एरर आउट हो तब मेरा स्टेप टू हो, तो यहाँ पे देखिए स्टेप टू का ऑप्शन आपको दिख रहा है। आप चाहते हैं कि स्टेप टू तब मेरा फायर हो जब ऊपर वाला प्रोग्राम एरर में हो, तो आप ऐसे करके इसको चेंज भी कर सकते हैं और जैसे ही अप्लाई करेंगे ये चेंज हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो सक्सेस हुआ, ये हो गया, दूसरा सक्सेस हुआ, खत्म हो गया। अब आती है लास्ट वाली। दोस्तों जब कभी भी हम कोई भी अपना ये, अ, ESS job set बनाते हैं तो एक सिस्टम पैरामीटर हमें यहाँ पर देना पड़ता है। कौन सा सिस्टम पैरामीटर? प्लस करते हैं, एक एप्लीकेशन वाला सिस्टम पैरामीटर होता है, ये देखिए यहीं पे आपको दिखाई देगा, effective application, sys effective application, ये आपको देना पड़ता है। इनिशियल वैल्यू आपको क्या डालनी है, देखिए इनिशियल वैल्यू क्या डालनी है ये आपको बेहतर समझ में आएगा। आपने अपनी ESS job जहां पे भी रजिस्टर करी है वहां पे देखिए जॉब एप्लीकेशन नेम आपको दिख रहा होगा कि आपने वो पर्टिकुलर प्रोसेसेस किस एप्लीकेशन में डाले हैं। तो मैंने अपने दोनों के दोनों एप्लीकेशन, दोनों के दोनों जो मेरी जॉब है वो इसी एप्लीकेशन में डाली है, तो इसकी इनिशियल वैल्यू होगी F S C M E S S. तो इसी तरीके से मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर अपनी इनिशियल वैल्यू में पास। रीड ओनली मोड को हमेशा चेक बॉक्स करें, ओके कर दें। सारी की सारी चीज़ें एक जॉब सेट को बनाने के लिए हमने कंप्लीट कर लिया। सेव एंड क्लोज कर लेते हैं और इसका नाम हमने कॉपी करके रखा हुआ है, यहाँ पर देखिए बन के रेडी हो गया। अब बारी आती है इसको टेस्ट करने की, तो ये मैंने यहाँ से अपना नाम कॉपी कर लिया। अब इसको टेस्ट भी कर लेते हैं। तो टेस्ट करने के लिए कहाँ जाना है मुझे? टेस्ट करने के लिए मुझे जाना है सीधे सीधे होम विंडो पर। होम विंडो में टूल्स पे जाना है। टूल्स में शेड्यूल प्रोसेसेस होते हैं। यही शेड्यूल प्रोसेसेस के अंदर मेरे को क्या दिखते हैं, जब कभी मैं क्लिक करता हूँ शेड्यूल न्यू प्रोसेस पे तो यहाँ पे मुझे दोनों चीज़ दिखती हैं, जॉब्स भी एंड Job Sets भी। तो क्योंकि जॉब सेट बना के आया हूँ, जॉब सेट पे भी क्लिक किया, जॉब सेट का नाम दिया और इस जो ड्रॉप डाउन है इस पर क्लिक किया, यहाँ पे वैसे इजीली भी दिख जाएगा आपको ड्रॉप डाउन पे क्लिक करने के बाद। सप्लायर कहाँ गया मेरा, मुझे दिखाई नहीं दिया, क्यों नहीं दिखाई दिया? एक बार यहाँ पे डाल के सर्च करते हैं। जॉब सेट का नाम तो हमने यही दिया है, क्या कुछ और डिस्प्ले नेम वगैरह? एक बार एडिट मोड में खोलते हैं। नेम यही है, डिस्प्ले नेम आपका ये है। एक बार डिस्प्ले नेम से ट्राई करके देखते हैं कि यहाँ पर क्या डिस्प्ले नेम आता है। यस, यहाँ पर डिस्प्ले नेम आता है। तो डिस्प्ले नेम पे जैसे ही क्लिक किया, सप्लायर डिटेल विद इनवॉइस ये आपका आ गया। ओके करेंगे, ओके करते ही आपसे आपकी अगर किसी भी ESS job के अंदर कोई पैरामीटर होगा तो वो भी हुए आपसे क्लिक करने के बाद पूछ लेगा। जैसे फर्स्ट पे नहीं है, सेकंड पर मैं जानता हूँ, देखिए फर्स्ट पे कोई पैरामीटर नहीं है तो फर्स्ट वाले पर ये पैरामीटर देखिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ पहले सेकंड वाले पे। ये देखिए फर्स्ट वाले पे जाता हूँ तो फर्स्ट वाले पे केवल और केवल मुझे आउटपुट दिखाई देगा। ये देखिए फर्स्ट वाले पे आता हूँ तो केवल आउटपुट दिखता है, सेकंड वाले के ऊपर आता हूँ तो आउटपुट प्लस पैरामीटर दिखता है, क्योंकि सेकंड वाले ESS job पे मेरा एक पैरामीटर है। इसको इजीली समझने के लिए कि ये यही वाला ESS job हमने फायर कर रहे हैं, कोई एक समेशन नोट भी डाल देते हैं और अब इसको सबमिट करते हैं। सबमिट करने पे क्लियरली देखिए यहाँ पर मेरा 381 करके मेरा एक ESS job यहाँ पे सबमिट हो गया है। रिफ्रेश करते हैं और रिफ्रेश करने पे देखिए 381 यही वाला आपका सबमिट हुआ है। इसके बाद अब सब सीक्वेंशियली आपके इंटरनल प्रोग्राम्स फायर होंगे। देखिए 381 के बाद आपका सप्लाई डिटेल, ठीक है, एक ये फायर हो गया। रिफ्रेश करते हैं, एक और फायर होगा। ये देखिए ये सप्लाई डिटेल का जो हमारा ESS job था सक्सेसफुली यहाँ पे कंप्लीट हो गया, क्योंकि ये मेरा ESS job है। इसके अंदर देखिए आपको कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा होगा, लेकिन फर्दर इसके आगे की चीज़ें 381 के आगे 384 एंड 386 ये आपको पैरेलली आपकी जॉब्स की डिटेल आपको प्रॉपर आउटपुट के साथ दिखाएंगे। देखिए एक का आउटपुट ये आ गया है दोस्तों, इसको रिपब्लिश करेंगे तो इसका आउटपुट दिख जाएगा मुझे। ये देखिए एक का आउटपुट ये आ गया दोस्तों, दूसरे का आउटपुट भी आप इजीली यहाँ पे देख सकते हैं। इस पे भी रिपब्लिश का एक बटन आएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो दूसरी वाली मेरी जो रिपोर्ट है या मेरा प्रोसेस है उसका आउटपुट भी उसने क्या किया है वो इजीली यहाँ पे दिखा देगा।
कई बार हो जाता है यहाँ पर कि आउटपुट इस तरीके से नहीं, ये देखिए दूसरी रिपोर्ट का आउटपुट भी आ गया। अब आप यहाँ पे देखिए 434 381 एक का नंबर है, 434 386 एंड 384, मतलब इस सीक्वेंस में फायर हुए। पहले ये फायर हुआ रिक्वेस्ट है, फिर आपका पहला वाला जो जॉब सेट था वो फायर हुआ, और उसके बाद दूसरे जब ये सक्सेस हो गया तो तीसरा वाला फायर हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से एक सीरियल वाला जो जॉब सेट होता है उसको क्रिएट करते हैं। तो एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी। होपफुली आप सभी की नॉलेज की रही होगी, आप सभी को थोड़ा बहुत इसने ज्ञान जरूर दिया होगा। आशा करता हूँ आपको ये टॉपिक, आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। सो दोस्तों अगर ये कंसेप्ट आपको अच्छा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा उन भाइयों के लिए जो सच में fusion की नई नई चीज़ें सीखना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, और अपने भाई की इस छोटी सी मुहिम को सपोर्ट करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, सो दैट मैं आपके लिए इस तरीके की छोटी-छोटी से ही इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस बनाता रहूं, आपको आगे बढ़ाता रहूं। फिर से मुलाकात होगी एक नई वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू सो मच।